नमस्कार दोस्तों, कश्मीर से कंसर्निंग न्यूज निकल के आ रही है। न्यूज ये है कि कश्मीर में मिलिटेंट्स जो कि एंटी गवर्नमेंट है, एंटी India है, वो यूएस द्वारा छोड़े गए कुछ वॉरफेयर डिवाइसेस को इस्तेमाल कर रही है। यूएस जब Afghanistan से बाहर निकला था तब यूएस ने हजारों लाखों की तादाद में वेपन्स और बहुत सारे टेक्निकल डिवाइसेस को Afghanistan के अंदर छोड़ दिया था। ऐसे बहुत से डिवाइसेस India के अंदर पहुंच चुके हैं। नॉर्थ और साउथ कश्मीर में इनके सिग्नेचर मिले हैं। ये किसने बताया? डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसीज और NTRO. NTRO technical research organisation एक टेक्निकल इंटेलिजेंस एजेंसी है। National security adviser PMO office के अंदर ये काम करती है। इसके norms of conduct intelligence bureau raw के बराबर है। एक highly specialised technical intelligence gathering agency. तो ऑब्वियस सी बात है, ये जो आपके थर्मल इमेजिंग डिवाइसेस हैं, इरीडियम सैट फोन्स हैं, इनके हीट सिग्नेचर्स को पकड़ने का काम एनटीआरओ ही करता है। वैसे मैं बता दूं कि ये जो Afghanistan में छोड़े गए यूएस वेपन्स हैं, ये India के अंदर आ चुके हैं। ये न्यूज काफी पहले से ही वायरल हो रही है। लगभग फरवरी 2022 के लगभग की बात है। मेजर जनरल अजय चंदपुरिया साहब ने यह बताया था कि जो कश्मीर का लाइन ऑफ कंट्रोल है, वैसे तो पूरा कश्मीर India का है, लेकिन जो इलाका पाकिस्तान ने कब्जा रखा उसको हम पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर बोलते हैं। तो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और अभी जहां पे डी फैक्टो कंट्रोल है India का, उसके बॉर्डर के आसपास पाकिस्तानी साइड में हजारों की तादाद में Afghanistan सिम कार्ड, अफगानी सिम कार्ड एक्टिव हो गए थे। मोस्ट प्रॉब्ली अफगानी सिम कार्ड उन टेररिस्टों के थे जो कि पहले Afghanistan के अंदर तालिबान के लिए लड़ रहे थे और अब शायद वो तैयारी कर रहे थे India के अंदर इन्फिल्ट्रेट करने की। बहुत सारे इन्फिल्ट्रेशन अटेम्प्ट्स को हमारी Indian Army ने थ्वार्ट भी किया, बड़ी तादाद में टेररिस्टों को मारा गया लाइन ऑफ कंट्रोल पर, उनके पास इस प्रकार के बहुत से डिवाइसेस मिले। लेकिन अब एक कंफर्म न्यूज कुछ ऐसी निकल के आ रही है कि नॉर्थ और साउथ कश्मीर के अंदर इन्फिल्ट्रेट हो चुके हैं शायद बहुत से टेररिस्ट और उनके पास इस प्रकार के सैट फोन्स और थर्मल इमेजिंग डिवाइसेस हैं जिनको वो यूज कर रहे हैं। सैट फोन्स अगर आप बात करो तो यहाँ पे इरीडियम सैट फोन है, एक और प्रकार का यहाँ पे सैट फोन है और थुराया सैटेलाइट फोन। मैं आपको बता दूं Iridium satellite phone, Thuraya satellite phone दोनों ही India के अंदर बैन है। 2008 में जब मुंबई में अटैक हुआ था, इसके बाद इन सैटेलाइट फोन्स को बैन कर दिया गया। ये पाकिस्तान में भी इस्तेमाल नहीं किए जाते हैं। इन सैटेलाइट फोन्स की मदद से ही टेररिस्टों ने पाकिस्तानी हैंडलर्स के साथ बात की थी 2008 के अटैक के दौरान। उसके बाद से India के अंदर इसको बैन कर दिया गया। अब आप सैटेलाइट फोन्स India के अंदर इंपोर्ट नहीं कर सकते। अगर आप India के अंदर सैटेलाइट फोन लेके आ रहे हो, आपको कस्टम्स को डिक्लेरेशन देना पड़ेगा। कस्टम्स आपको क्लियरेंस तब देगा जब आपके पास प्रायर परमिशन होगी डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन की। नहीं तो सैटेलाइट फोन आप बाहर से India के अंदर लेके नहीं आ सकते और India के मार्केट में आपको मिलेगा नहीं। रिसेंटली जो नॉर्थ कश्मीर और साउथ कश्मीर में हीट सिग्नेचर्स मिले, हीट सिग्नेचर्स क्या होता है? अभी जो थर्मल स्क्रीनिंग डिवाइसेस होते हैं, ये भाई इंफ्रारेड रेडिएशंस छोड़ते हैं। उन इंफ्रारेड रेडिएशंस का हीट इफेक्ट होता है, वो हीट को डिटेक्ट करता है और ये इंफ्रारेड रेडिएशंस बहुत सारे टेक्निकल डिवाइसेस के थ्रू डिटेक्ट किया जाता है और एनटीआरओ इन्हीं टेक्निकल डिवाइसेस के थ्रू पता कर रहा है कि यहां पे क्या थर्मल स्क्रीनिंग का कोई इक्विपमेंट इस्तेमाल किया गया है। फिर ये जो इरीडियम सैट फोन्स हैं, साइबर स्पेस में इनके जो सिग्नल्स है रिवर्बरेट करते रहते हैं, तो एनटीआरओ अपनी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के थ्रू इन सिग्नल्स को भी ट्रैक कर लेता है। और इसी टेक्नोलॉजी के थ्रू एनटीआरओ ने बताया है कि मोस्ट प्रॉब्ली ये इरीडियम सैट फोन्स और थर्मल स्क्रीनिंग डिवाइसेस को India के अंदर नॉर्थ कश्मीर और साउथ कश्मीर में इस्तेमाल किया गया है। मतलब मोस्ट प्रॉब्ली बहुत सारे टेररिस्ट इन्फिल्ट्रेट हो गए हैं इन डिवाइसेस के साथ, बहुत सारे पहले पकड़े भी गए हैं, मार भी दिए गए। Indian Army ने बोला है इनको भी हम न्यूट्रलाइज कर देंगे, मतलब जल्दी इनको मार देंगे। बट अभी के लिए सिचुएशन सीरियस हो सकती है। कहा जा रहा है कि इन्हीं थर्मल स्क्रीनिंग डिवाइसेस से और इरीडियम सैट फोन से जो आर्मी के सर्च एंड कॉर्डन ऑपरेशंस होते हैं, इनको स्किप करके जो टेररिस्ट हैं अपने आप को बचा रहे हैं। और सबसे ज्यादा कंसर्निंग बात यह होगी कि अगर इन टेररिस्ट को किसी भी प्रकार से तालिबान का बैक एंड सपोर्ट है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है यूएस जो वेपन्स अगर Afghanistan के अंदर छोड़ के गया था और जो प्रिलिमिनरी आर्मी की रिपोर्ट्स निकल के आ रही कि ये वही वेपन्स जो कश्मीर में पहुंच रहे हैं, तब कहीं ना कहीं India के लिए बहुत कंसर्न की बात है कि कहीं बैक एंड से तालिबान की किसी स्मॉल फैक्शन ने ये एंटी India जो प्रोपोगंडा है, टेररिज्म वाला हिसाब है, क्या इसको सपोर्ट करना शुरू कर दिया है। ये over the course of time हमारी Indian Army बताएगी। वैसे इस समय पे जो मुस्तैदी है, जो सर्वेलेंस है Indian Army का अगेंस्ट टेररिज्म, वो बहुत हाई पॉइंट पे है इन कश्मीर। बहुत ही मुश्किल होगा इन टेररिस्टों के लिए कोई भी अटैक यहाँ प्लान कर पाना, इनफैक्ट अपने आप को कश्मीर के अंदर सर्वाइव कर पाना। कश्मीर के अंदर आ रहे हैं तो जल्दी ही मरेंगे। यहाँ ये इरीडियम सैट फोन्स और थुराया सैट फोन्स, ये याद रखिएगा, ये सैट फोन्स न्यूज में है। सबसे खास बात यहाँ पे ये कि कुछ लोग सोचेंगे सर कि पाकिस्तान से क्यों नहीं आ सकते डिवाइसेस, Afghanistan के ऊपर शक क्यों हो रहा है, क्योंकि ये इरे, इरे, ये इरीडियम और थुराया सैट फोन्स ये पाकिस्तान की आर्मी भी इस्तेमाल नहीं करती है। तो ये यूएस की फोर्सेस इस्तेमाल करती थी और अलाइड फोर्सेस इस्तेमाल करती थी Afghanistan के अंदर। चूंकि वो वापस चली गई हैं तो एक ही जगह बचती है इलीगली इन सैट फोन्स का India के अंदर आने का, और वो है थ्रू you, through Afghanistan. Afghanistan में जो 6 लाख आप कह लो इरीडियम सैट फोन्स और लगभग hundreds of thousands of thermal imaging devices छोड़ के गए थे यूएस फोर्सेस, वो मोस्ट प्रॉब्ली शायद यहाँ पे India के अंदर पहुंच रही है, कश्मीर के अंदर टेररिस्टों के हाथ, and that is specifically concerning for India. तो एक छोटी सी न्यूज थी जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस की। I hope आपको अच्छी लगी हो। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर करके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Have a great day friends, good bye.